नमस्ते दोस्तों मैं आंशु कुमार आप सभी का स्वागत करती हूं ग्रीन टीवी के कारकर्म किशी धुरंदर में दोस्तों इस कारकर्म के जरीए हम आपको खेती बारी से रिलेटेड ऐसी कमपनियों के बारे में बताते हैं साथ ही में उनके मैनेजिंग डिरेक्टर से आपको मिलवाते हैं इसी सिलसिले में आज हम आ गये हैं नाभा में नाभा में हम आपको NS AgroWorks के Managing Director से मिलवाएंगे जो की हमारे जरीए आपको अपने बारे में और अपनी कमपनी के बारे में बताएंगे तो आएए स्वागत करते हैं Mr. Parminder Singh जी का और जानते हैं इनके बारे में और इनकी कमपनी के बारे में Sir आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारी स्कारक्रम में सबसे पहले आपसे जाना चाहेंगे कि NS AgroWorks है क्या अगर एनेस की बात करें एनेस से हमारे फादर साब का नाम है सलाद नरंजन सिंग तो उनके नाम से हमारी कमपनी है NS AgroWorks Sir आपकी कमपनी कौन-गन से बनाती है just है कि Agro कर दुट्र कहा चरला है अगरिकुल्च्ट्र बनाती है और कौन-कौन से बनाती है और कौन-गन से बनाती एक हमारे इनकी कमपनी स्पैसिलिश्टी तो यह है और उसके चलते चलते बीच में ओर्डर भी आते रहते हैं, तो वो कम्प्लीट हो जाता है, जी, और सर इस कंपनी की नीव कब रखी नहीं थी, ये इस कंपनी की नीव हमारे फादर साब ने 94 में स्टार्ट किया था हमने बिजनिस, जो ये काम है हमारा, तो पहले हम स्पेर पा को जाने कि पार्ट्स जानने जाने कि पहले बनाए ते अब पार्ट्स लेकला नुगी बनाते थे अले, तो उसकि जितने भी पार्ट्स होते हैं क्या पार्ट्स गोड़े। Cul RPG MP1 रिक्टिक बश्पर्ट्स लेक्त अबम्र्वass-efju बनाлена स्टीज मेटल वाला मेटियल जो है वो राव मतियर लेकर के हम अपनी फेक्टरी में कोदी तियार करते हैं और सबस्टे अगर हम बात करें किसी भी काम की अगर शुरुवात करते हैं तो उसमें बहुत सारी कठनाईयों का सामना करना पड़ता है तो इस कमपनी की भी अगर नीव रखी गई होगी तो बहुत सारी कठिनायों का सामना करना पड़ जिसके बारे में आपके पिताजी न आपको जरूर बताया होगा उसके बार में बताईए उस टाइम में 1994 में जब कि किसान खुद ही हर्वेस्टिंग करते थे उस टाइम में य और राहली एक हर्वेस्टर बनाई उसको फिर एमने फिल्ड में उतारा तो उसके बाद जब उसको उसने हर्वेस्टिंग किया तब उस समय हमको को जो जो ब्रॉलम्स साही उस समय हमने लिए क्या चीज़ करना चाहिए उसके हिसाब से भरम दीरे सुरवाई करते रहें तो निकलता रहा काम जी और सर आप लोगों ने जो है वो किन-किन बातों का मतब हर्वेस्ट बहुत सारी कंपनियां बनाती हैं लेकिन आइस एग्रो वर्क्स ने किन-किन बातों का जादा ध्यान में रखा कि किसानों की जरूरा थे किसान जिससे सैटिस्फाइड हो जी यह वो खराब ना हो तैर के नीचे आके फसल ना खराब हो या गाड़ी की स्पीड इतनी ना रहे कि वो पौदे को जड़ से उखाड़ दे यह सब चीजों का ध्यान रखा है उसके बाद गाड़ी में क्वल्टी हम क्या डाल दे तो हमने किस कंपनी का पार डालना है कौन सा पार ड को अगर की संचिंशन में जाके किसानों से बातचीत कर के आप लोग समझते हैं या फिर किस डरीं यह तो एसा है कि किसान ही बताते हैं कि हमें किस चीज में दिक्क्त आ रही है जैसे कि पहले उनको दिक्क्त आव एकि फसल टाइम से नहीं करती थी जैसे कि बारिश आ गई या कभी कभी शॉर्ट सर्कुट हो गया वो मतलब की आग लगने का चांस बन गए ऐसी कडिकती जा उसको काटने के लिए लेवर नहीं मिलती थी काटने के लिए जो काटती है मच्जूर बगएरा यह सब नहीं मिलते थे तो इस चीज को देखकर के फिर मशीने आई मशीने बन हैं किया तो जैसे-जैसे किसान की डिमांड निकलती है वैसे-वैसे चलता रहता है अगर अगर हर्वेस्टर की बात करें तो इसको जो है वो कौन- imminent उसकी क्या-क्या यूजेज है उसकी तरीके से जाधा से जाधा फाइदह उटा सकते हैं कि आट-दस फसले हैं जो कड़ जाती है जैसे कि मेन तो ये हो गया अपना गेहूं हो गया और धान हो गया सूर्ज मुखी कड़ती है और सरसों कड़ जाती है दाल मतर चने यह काफी फसले काटी है जयानी कि जो मोटे-मोटे जो हैं जिसकी पैदावार मलोव इंडिया में सबसे स운데 संट की आप से जानेंगे कि क्या क्या क्या्यो力 है उस्पूर जो और समधर और कंपनी नीज रूटे से बनाती अब चोर्टे से ब्रेक के लिए आप घ्रीन टीवी क्या होत है जैसे कि स्टील मटीर्याल है यह अधर्स कंपनियों से ठोड़ा उंढ़ को यूज करते हैं और इस पर आजो से उसमेंग जो है यह जो को यह कोफेश यह लेक्टर बार्ट होते हैं ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है ग्रीन टीवी में दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं एनेस एग्रो वर्क्स के मैंनेजिंग डाइरेक्टर से सर अब आप से जानना चाहेंगे कि जैसे की ब्रेक पर जाने से पहले मैंने आपको बताया था कि एसे कौन-कौन सी क्वालिटीज है आपके प्रोडक्त में जो औरो कंपनियों के जो बहुत सारी कंपनियां हैं जो हर्वेस्टर बनाती है लेकिन ऐसे कौन-कौन सी क्वालिटीज है जो आपको उनसे अलग बनाती है उसमें ऐसा है जी जो मटील यूज होता है जैसे कि स्टील लगाने ही उसकाए हिर्माब फर्म पुर्चा को ये इसकाइब भी हिए पुज्टि मेटर है ये भी अच्छा होता है। एलेक्टिक पार्ट होते हैं और अच्छी उसका शूता है। और अधर सक्ट्रक्चर की बात करें, अधर सकंपनियों की वज़े से हमारा जो बॉड़ी सक्ट्रक्चर है गाड़ी का वो काफी मजबूत है, मतलब जिसके उपर हमें भरोसा है कि यह काफी लंबा टैम तक चलेगा कोई दिक्कत नहीं है, और वेट के हिसाब से वी पलस में ह और गाड़ी के फीचर्स में वी पलस में हैं चल रहे हैं, अगर भरोसी की बात आपने कहीं, तो किसानों पे जो खिसानों के उपर भरोसा करना है, वो उनका भरोसा जीतना हो, बहुत मुश्किल काम है, क्योंकि अगर एक बार उनको पसंद आएको तो वो बार बार जो है, किसी भी प्रोड़क्ट की बात करें, तो वो बार बार आपसे जरूर कॉंटक्ट करते हैं, तो इस मामले में जो है, वो आपकी कमपनी कितना भरोसा जीत चुकी है, काफी भरोसा हमने हासिल किया है, ऐसी बात नहीं है, जैसे कि हम 96 से गाड़िया बना रहे हैं, जो कस्टमर हम से पहले जुड़े हुए हैं, वो खुद ही बता देते हैं, कि उनको मैंटिनेशन में, अधरस गाड़ियों में से, हमारी हारवेस्टर में मैंटिनेशन उनका कम आ रहा है, और फील्ड में जब गाड़ी चल रही है, तो ब्रेक डाउन उनको बहुत कम आ रहा है, और जो तो वहां से खुश हैं और हमारी गाड़ी में मतलब जैसे की मटीर वेस्ट नहीं जाता है जैसे की क्रॉप खराब नहीं होती है और गेहूं बिलकुल साफ और साफ सुत्रा और पूरा निकलता है सा नहीं है भी कुलकुस का टुकड़ा हो जाए यह चीज नहीं होती है जीए जूड़े हुए हैं किसानम से कि उनको लगता है कि हमने जो डिसीजन लिया है सही लिया है यानि कि भरोसा जो है किसानों को है आप पे अगर हम हर्वेस्टर बनाने की पूरी process के बारे में जाने तो आपके जैसे factory है हर पार्ट भी बनता है पूरी machine भी बनती है तो प थेल हो गया, राव मःटी न हो गया उसको लेथ मिशीनों के ओपर टर्न किया या या उसको जान की इसनों की डीख एप जाका होती है उस से पूर जार बाली किण्चा करने के बाद पहले इसका बड़ी से ट्रुक्चर। तर टार होता है बोड़ि स््रक् ninguna के बाद जैसे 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 अधर स्पर्ट होते हैं जैसे उसके अंडर अंधर अंटेरन पार्ट आण फिर बाहर वाले पार्ट लगते हैं उसके बाद उसको राफ पेंट किया जाता है काड़ी को फिर उसके ओपर इंजन अटएच्पेृंट पढ़ा जाती नियुकते हैं फूरे प्रोसस में लगजाते हैं अगर रूटीन में दो रेकर के यह आठ दिन के अन्दर यह ठुराइब तेहु उत में टीम होते हैं तो जिन को अपने अपने टाइम के अपना पाथ तयार करते रहे तो जैसे जैसे पाट तयार होता है वह एक पाट त्यार कर्या दूसरा उसको फिटिंग कर रही है तो ऐसे करके लगता है तो तür फिप्लाजमा कटर के देखा वा एक तरह के सहते लबना काम करता है वह कम्पीटlike the system अधे प्लाजमा है जिससे जैसे कि फॉर और लानिको पर लिए नुकसान पहते हो यहां जेसे यहां जासे पहले ् ढ़ने喔ि प Issádा हो गया हमारा टाइम कं लगता är कि reconstruire स स्थी आपनाने में वह सब्सित तुम हमारी जो पर्डक्शन है वह जादा बढगे है और कंप्यूरिय्ट राइज होसे हमारे कुछने की वज़े सेthere їं रिलकुल तो यह हर्वैस्टर लेक fellows कितने मजदूल का यहां की हर्वैस्टर कर लेता हैं यह जानकिक पे जानले कि जैसे कि जो काम अगर गहुं की कटाई की बात करें पहले के होगी कटाई होती थी तो शको बंदल बनाया जाता था फिर उसको एक一樣 hahaha टाइब टाया तो तो हमको पांच से लेकर के आट दिन लगते थे उसकी कटाई और बंडल बनाना और गेहू निकालने तक के लिए अब वो जो काम है वो हारवेस्टर की वज़े से सिर्फ दो तीन घंटे में हो जाता है तो कम से कम पांच दिन में दस आदमी काम करते थे वो आद एक घंटे के आप से जानेंगे आपके बारे में कि आप कैसे इस फील्ड से जुड़े इस कंपनी से कैसे जुड़े लेकिन दोस्तों फिलहाल यहां वक्त हो गया है एक और छोटे से ब्रेक का आप कहीं मत जाईए देखते रहिए ग्रीन टीवी जैसे कि हम ज्यादा दर तो एगरी कल्च कि ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है ग्रीन टीवी के कारकर्म किशी धुरंदर में अब आप से जाना चाहेंगे कि अगर आपकी एजुकेशन की बात करें तो आपकी पढ़ाई कहां पर कंप्लीट किया आपने और क्या आपका इंटरस्ट पहले से ही एगरी कल्चर रिलेटेड मतलब एगरी कल्चर फिल्ड में था और फिर बाद में जा के आपका तो फिर हमने अपना फेक्टरी शुरू किया और उनके साथ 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 स्कूल टैम से टैम बचा करके हम भी लगे रहते हैं साथ साथ में क्योंकि थोड़ा इंटरस्ट हो गया था कि यार यह हम पड़क्ट बना रहे हैं उसके बाद तक फिर मैंने ज्यादा नहीं मैट्रिक तक मैंने किया है मैंट्रिक तक छोड़ने के बाद फिर इस लेंड में घुज गए तब फिर पड़ाई छूड़ की तो इसी लेंड में आ गया तिर आपके पिता जी ने इस कंपनी के शुरुआत की आप कब जुड़े इसे नाइंटी फोर में जैसे इसकी शुरुआत होई तो मैं नाइंटी सेवन या एट में मैं जुड़ा हूँ अपने फादर साफ के साथ नाइंटी एट से आप लगातार इसका जी लगातार जी जी इसके बाद में फिर तकरीबं ये सन 2000 या 2001 से तो प्रॉपर काम करी रहे हैं सर्स जैसे कि अगर हम गौर्मेंट की सबसीडी की बा इंस्टॉल्मेंट में पैसा दे के ले सकते हैं तो क्या कुछ ऐसा प्रॉसस है जी हाँ सबसीडी है जैसे कि कई स्टेट के पूरे सेंटर में तो नहीं है लेकिन अगर कई स्टेट के अंदर इसका सबसीडी है जैसे कि बिहार में है और MP में है और अभी गुजरात में है य तो आगे चलके जैसे जैसे रिक्वार्मेंट निकलती है किसान को क्या चेज सी रेक्वार्मेन्ट थे उसके शाब से जो चीज क्रिशी यंतर में आएगी हम उसको बनाएगी कुसी अपला के अगर मार्केटिंग की बात करें तो किसी भी बिशनस में या किसी भी काम में जो है वो मार्केटिंग बहुत इक मतलब यह रोल निवहाता है तो आप लोग जो है वधियों अपनी आपनी प्रोड़क्त की अपनी कंपनी कि मार्केटिंग किस तरीके से कर दें जैसे कि हो गया, नियूज़ पेपर हो गया, और मैगजीन बगरा हो गया, यह कारण में मुख़ाई है, उसके बाद में सबसे बड़ी, तो मार्केटिंग हमारी हार किसान से हो जाती है, जो किसान हम से जुड गया, जब गाड़ी फील्ड में, देखिए, हारवैस्टर जो है, तो इसको लिए किसान जिस ने इसको खरीदा है तो अपने एरिय में रहेगा तो उसको फील्ड में ही चलाएंगा फील्ड में 주14 को लेंए तो उसको देखने के बाद उसके पाम को देखने के बाद si need machen हमारे साथ ऐसी जुड़ जाते हैं एड़ोडाइसमेंट है मार्केटिंग है यह हमारा कुप जो हमारा कस्टमर है वह कर देता है क्योंकि उसको जब अच्छा रस्पोंस मिलता है तो चार लोंगो और बताता है कि यह अच्छा पुड़क्ट है हमने इसको लिया हमको बैनिफि वहां से भी मार्केटिंग होती है वहँ पर भी करते है को अपनों क्या दैश के दूसरे ऑन से देशों में भी क्या एक्सपोर्ट करते और अगर अगर बढ़ करें इンニटिया में कौन कौन से आज हमें आपके प्रोडक्ट करें इंडिया में करेब जल और गार्भ इम होता ह और महरास्टर हो गया, 36 गर्ड, MP, UP, Punjab, हर्याना सभी स्टेट में चलता है अब देश के बाहर में तो अभी ज्यादा दर तो नेपाल में एक्सपोर्ट हो रही है अब बिजनस मंतरा क्या है जो किसान ने हमारे उपर वरोसा करके हम अमारे साथ जुड़ा है हम उसका वरोसा ना कभी तोड़ें उसके वरोसे को काईम रखें उसको सर्विस दें हमारी गाड़ी में कोई अगर कोई फाल्ट आता है तो हम उसकी सुने यह सबसे बड़ा मंतर है सर आपने अपनी कंपनी के बारे में और अपने बारे में इतनी सारी जानकारी दी इसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद तो दोस्तों आज आप मिले NS AgroWorks के Managing Director से दिनों ने हमारे जरीए आपको अपनी कंपनी के बारे में और अपने प्रोड़क्त के बारे में बताया तो आईए मिलते हैं इसी कंपनी के डारे में थोड़ी और जानकारी मार्केटिंग के लिए हमने अपने कुछ employees रखे हुए हैं जैसे वो बाहर की मार्केटिंग देखते हैं और magazine और newspaper और social media से भी हम जुड़े हुए हैं मार्केटिंग के लिए जैसे हम कस्टमर को जब टच करते हैं, तो उनको समझाते हैं, जो आप 10 दिन का काम है, आपका एक दिन में हो जाएगा, जिस काम के लिए आपको 20 बंदे चाहिए, उसमें दो बंदे ही आपका काम कर देंगे, और जैसे कस्टमर हमारे साथ जुड़ता है, तो उसको वन टाइम इनवेस्टमेंट करना पड़ता है, उसके बाद वो कम से कम 10 साल तो उसको नए अपड़क्ट लेने की जूरत नहीं है, और इसके साथ साथ वो एक फसल के साथ कई फसले वो इससे हारवेस्ट कर सकता है, जैसे ओन फ्यूचर में हमको अपने मार्क्टिंग करने के लिए हम जैसे मीडिया का जमाना है, मीडिया के साथ जूट रहे हैं, और आगे ओन फ्यूचर के लिए हम अपनी जगा जगा ब्रांचिस भी खोल रहे हैं तो दोस्तों आज हमने आपको पटियाला के नाभा में स्तित एनेस एग्रो वर्क्स के मैनेजिंग डायरेक्टर और डायरेक्टर से मिलवाया, जिन्होंने हमारे जरीए आपको अपने बारे में और अपनी कमपनी के बारे में बताया तो फिलाल आज के लिए बस इतना ही फिर होगी आपसे मुलाकात कोई नए कृशी धुरंदर के साथ तब तक के लिए मुझे दीजे इजाज़त और देखते रहे ग्रीन टीवी नमस्ते झाल के साथ